तो फाइनली youth mobility visa का डेट अनाउंस हो गया है जो कि नेक्स्ट वीक है। तो अगर आप एक Indian हो, आपके ऊपर कोई डिपेंडेंट चाइल्ड नहीं है, आपका एज 18 से 30 साल के बीच में है और आपने ग्रेजुएशन कर रखी है, तो आप इस वीज़ा के लिए अप्लाई कर सकते हो। तो इस बार 3000 इंडियंस को India से UK बुलाया जाएगा इस youth mobility scheme के तहत। तो एक्चुअली क्या है, ये एक लॉटरी बेस्ड वीज़ा है, कोई भी टैलेंट एंड ऑल वो सब कुछ नहीं दिया जाएगा, कोई इंटरव्यू नहीं होगा, कोई टेस्ट नहीं होगा। आप अप्लाई करोगे, रैंडमली 3000 लोगों को सेलेक्ट किया जाएगा और उस 3000 लोगों को वीज़ा दिया जाएगा और उस वीज़ा पे आप India से UK आ सकते हो, UK में आके जॉब कर सकते हो, स्टडी कर सकते हो और छोटा-मोटा बिजनेस भी कर सकते हो। तो ये वैलेट ओनली 48 आवर्स के लिए ओपन होगा और इसका डेट है ट्वेंटीथ ऑफ फरवरी 2024 दोपहर के 2:30 बजे से लेके ट्वेंटी सेकेंड ऑफ फरवरी 2024 दोपहर के 2:30 बजे। तो ये Indian टाइम में ओपन होगा। आपको उसी 48 आवर्स के बीच में वैलेट में एंट्री लेनी है, बाद में नहीं ले सकते हो। 48 आवर्स के बाद ये क्लोज हो जाएगा। तो ये आपका पहला स्टेप होगा। तो आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि टोटल 4 स्टेप कौन-कौन से हैं और आपको ट्वेंटीथ ऑफ फरवरी को क्या-क्या करना है। तो अगर आपने लास्ट ईयर फॉर्म फिल किया था, वैलेट में एंट्री लिया था, तो भी इस वीडियो को कंटिन्यू देख सकते हो क्योंकि इस बार process में कुछ चेंजेस आए हैं। तो सबसे पहला स्टेप ट्वेंटीथ ऑफ फरवरी 2024 के दोपहर के 2:30 बजे Indian टाइम में एक लिंक एक्टिवेट होगा UK गवर्नमेंट के ऑफिशियल वेबसाइट में। ये है UK गवर्नमेंट का ऑफिशियल वेबसाइट, यहीं पे एक लिंक एक्टिवेट दिखाएगा। जैसे ही आप लिंक को क्लिक करोगे आपको कुछ क्वेश्चंस पूछे जाएंगे और वो क्वेश्चन होंगे आपका नाम, आपका डेट ऑफ बर्थ, आपका पासपोर्ट का detail, scan copy of passport, phone number और आपका ईमेल एड्रेस। आपको ये सारी डिटेल को फिल करना है। जैसे ही आप फिल करोगे उसके बाद आप सबमिट बटन पे क्लिक कर देना। ये है आपका पहला स्टेप। और याद रहे कि इस स्टेप में आपको कुछ भी पैसे नहीं पे करने हैं। यहाँ ये आपका जो पहला स्टेप है ना, ये इसका फीस है 0। तो काफ़ी सारे लोगों को डाउट होता है कि इस वैलेट का सिलेक्शन कैसे होगा, मतलब मैंने पोस्ट ग्रेजुएशन कर रखा है तो क्या मुझे मेरे को हाई प्रायोरिटी दिया जाएगा, और क्या मैंने जस्ट ग्रेजुएशन किया है तो मुझे क्या लो प्रायोरिटी होगा, क्या मेरा सिलेक्शन नहीं होगा? तो ऐसा कुछ नहीं है। ये मान के चलो मेरा वैलेट है तो ये लॉटरी का डब्बा समझ लो। वैलेट में डालना मतलब ट्वेंटीथ ऑफ फरवरी को जो आप फॉर्म फिल करोगे उसी को वैलेट में एंट्री लेना बोलते हैं। मान के चलो आपका नाम है श्याम, आपने अपना फॉर्म फिल किया, आपने भी वैलेट में एंट्री ले लिया और उसको सबमिट कर दिया। ये है दूसरा पर्सन, मान के चलो इनका नाम है सीता जी, तो इन्होंने भी अपना फॉर्म को फिल किया और वैलेट में एंट्री कर लिया। ये मेरा फॉर्म है मौसमी का, मैंने भी फॉर्म फिल किया और मैंने वैलेट में एंट्री ले ली। तो ये सेम लॉटरी के जैसा ही है। लॉटरी में भी आप अपना लॉटरी का टिकट भरते हो, बट डिफरेंस बस इतना है कि कोई भी लॉटरी के गेम में आपको पैसे पे करना पड़ता है उस टिकट को खरीदने के लिए, बट यहाँ पे UK गवर्नमेंट ने टिकट फ्री में दे रहा है और वो टिकट है आपका फॉर्म। और जैसे ही आपने टिकट को फिल किया फ्री ऑफ कॉस्ट में वैलेट में एंट्री ले ली और दो हफ्ते में ये कंप्लीट वैलेट UK गवर्नमेंट के पास आ जाएगा। वो क्या करेगा, बहुत सारे लोग अप्लाई करते हैं, इस बहुत सारे लोगों में से वो ऐसे रैंडमली तीन हज़ार लोगों को पिक करेंगे और उस तीन हज़ार में से जितनों का नाम आएगा उनको जाएगा मेल। तो इसमें से सीता जी का नाम आ गया है, तो सीता जी को एक मेल जाएगा और उस मेल का नाम होगा इनविटेशन टू अप्लाई। तो जैसे ही सक्सेसफुल का मेल आ जाता है, आपको करना है अपने डॉक्यूमेंट का प्रिपरेशन। तो आपको बहुत सारे डॉक्यूमेंट कलेक्ट करने हैं। उस डॉक्यूमेंट का काम होगा आपको वीज़ा अप्लाई करने के लिए। पिछले साल बस तीस दिन दिया गया था, उस तीस दिन में आपको वीज़ा के लिए अप्लाई करना पड़ता है। इस बार उस तीस दिन के जगह आपको नाइन्टी डेज मिलेगा और नाइन्टी डेज के अंदर आपको वीज़ा के लिए अप्लाई करना है। सबसे पहले आपको पीसीसी कलेक्ट करना है, सेकेंड आपको टीबी टेस्ट रिपोर्ट कलेक्ट करना है, थर्ड आपको बैंक स्टेटमेंट देना है और फोर्थ आपके पास एक वैलिड पासपोर्ट होना चाहिए, फिफ्थ आपकी ग्रेजुएशन की सर्टिफिकेट और ट्रांसक्रिप्ट आपको कलेक्ट करने हैं। उसके बाद आपको वीज़ा का फॉर्म फिल करना है। तो जब वीज़ा के लिए अप्लाई करोगे तब आपको बहुत सारे फीस पे करने होंगे। सबसे पहले आपको वीज़ा फ़ी पे करना होगा जो है two ninety eight pounds around thirty one K। उसके बाद immigration health surcharge IHS fee पिछले साल कम था, इस साल बढ़ गया, बढ़ के वो हुआ है one five five two pound around एक लाख बासठ थाउजेंड। उसके बाद आपको बैंक का स्टेटमेंट दिखाना होगा कि आपके बैंक में सेविंग है और वो सेविंग होना चाहिए 2530 पाउंड्स, जो कि Indian रुपीस में अगर मैं कन्वर्ट करूँ तो होता है अराउंड दो लाख सिक्सटी फोर थाउजेंड। तो ये है आपके वीज़ा के फीस जो कि ऑफिशियल वेबसाइट में भी मेंशन है, बट कुछ फीस जो कि मेंशन नहीं है बट आपको फिर भी पे करने होंगे। सबसे पहले पीसीसी सर्टिफिकेट बनाने जाओगे उसका फाइव हंड्रेड रुपीज़, उसके बाद टीबी टेस्ट दो हज़ार के आसपास। जब वीज़ा का एप्लीकेशन फॉर्म फिल करोगे उसके बाद वीएफएस ग्लोबल में जाके आपको अपॉइंटमेंट बुक करनी होती है, उसका अराउंड दो हज़ार रुपये। तो टोटल मिला के आपका पड़ जाएगा चार लाख बासठ हज़ार रुपये। वीज़ा फिलिंग के तीन हफ्ते बाद रिजल्ट आ जाएगा कि आपका रिजेक्ट हुआ या एक्सेप्ट। तो एक्सेप्ट होने के चांसेस बहुत हाई होते हैं, रिजेक्ट होने के चांसेस तभी है जब आपने कोई गलती करी होगी। गलती इन द सेंस अगर ये इस इनकी रिक्वायरमेंट है कि ग्रेजुएशन होना चाहिए, बट आपने आपने ग्रेजुएशन नहीं करी, टेन ट्वेल्व डिप्लोमा कर रखा है और आपने अप्लाई किया, इन दैट केस आपका वीज़ा रिजेक्ट हो जाएगा। उसके बाद बैंक स्टेटमेंट प्रॉपर नहीं है, उसके केस में भी आपका वीज़ा रिजेक्ट हो जाएगा। तो वीज़ा रिजेक्ट हुआ तो वीज़ा का जो एप्लीकेशन फ़ी है वो नॉन रिफंडेबल है, तो आपका एप्लीकेशन फ़ी बर्बाद हो जाएगा। तो अगर आपको माइंड में ये डाउट आ रहा है कि उस दिन फॉर्म को फिल कैसे करना है, तो आप इस वीडियो में जाके क्लिक करके देख सकते हो। ये लास्ट ईयर मैंने इस वीडियो को कंप्लीट बनाया था, तो स्टेप टू स्टेप जाके गो थ्रू कर लो ताकि उस दिन के लिए आप एडवांस में प्रिपेयर रहो। तो वीडियो हेल्पफुल लगा तो प्लीज़ एक लाइक कर देना। मैं मिलती हूँ मेरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.